सबसे पहले इसके ऊपर की जो ये जाली है उसे हमें निकालना होगा। अब आप देख सकते हैं कि जो hiter element रॉड है वो यहाँ पर इस तरीके से लगी हुई है और ये घूम भी रही है, जिसकी वजह से अगर हम इसे चलाएंगे तो यहाँ इस कंडीशन में ये स्पार्किंग करेगा, यहाँ से और यहाँ से। स्पार्किंग करते समय होगा क्या कि बाद में ये hiter element रॉड ख़राब हो जाएगी। तो सही तरीका क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। एक पेंच यहाँ पर दे रखा है, दूसरा नट यहाँ पर लगा हुआ है, तो इन दोनों नटों को हम खोल लेते हैं। हमने hiter element रॉड को बाहर निकाल लिया है। अब इसे लगाना कैसे है, मतलब जो भी आप नई खरीद कर लेकर आएंगे एलिमेंट रॉड, उसे यहाँ पर इंस्टॉल कैसे करना है, क्या है इसका सही तरीका, वो मैं आपको बताता हूँ। मान लेते हैं कि ये हमारी नई एलिमेंट रॉड है, इसी को हमें दोबारा से यहाँ पर लगाना है। आप देख सकते हैं कि ये जो नोजल है इसकी काफ़ी लंबी सी है और यहाँ पर भी ये जो नोजल है ये भी काफ़ी लंबी सी है, तो बीच में गैप हो जाता है नट में, तो उसकी वजह से ये हिलता रहता है और स्पार्किंग होती है। तो दोस्तों स्पार्किंग से बचने के लिए इस तरह के दो बोल्ट आपको ले लेने हैं। इस एक बोल्ट को इस तरीके से इसके एक सिरे पर यहाँ पर ऐसे करके दोस्तों कस देना है। तो देखिए हमने इसे यहाँ पर कस दिया है। अब दूसरा जो पेंच है दोस्तों उसे हमें यहाँ पर इस तरीके से कस देना है। दोस्तों एक बोल्ट हमने यहाँ पर कस दिया है और एक बोल्ट हमने यहाँ पर कस दिया है। ये जो नोज़ल निकली हुई है जिसमें चूड़ी बनी हुई है, ये दोस्तों यहाँ पर छोटी हो गई है, अब ये भी यहाँ पर छोटी हो गई। जो भी आप नई एलिमेंट रॉड लाएंगे उसे इस तरीके से यहाँ पर ऐसे करके फंसा लेना है और फंसाने के बाद इसका जो दूसरा सिरा है इसे थोड़ा सा यहाँ पर ऐसे खींचना है, खींचने के बाद यहाँ पर बीच में फंसा लेना है। अभी जो ये नट हमने यहाँ से निकाले थे, इन नट को दोबारा से यहाँ पर कस देना है। देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर इसे अच्छे ढंग से कस दिया और बीच में बिल्कुल भी गैप नहीं है। अगर मैं अब इसे हिलाऊंगा भी तब भी ये हिलेगा नहीं, क्योंकि ये बहुत अच्छे से यहाँ पर टाइट हो चुका है। अब दोस्तों ये वाला जो है सिरा, इस सिरे को भी हम अच्छे ढंग से यहाँ पर टाइट कर देते हैं। तो फाइनली दोस्तों ये वाला बोल्ट और ये वाला बोल्ट, दोनों बोल्ट हमारे कस गए हैं और जो आपकी hiter element रॉड है वो बहुत अच्छे से यहाँ पर टाइट हो गई है और ये अब हिल भी नहीं रही है। पहले ये हिल रही थी जिसकी वजह से ये स्पार्किंग कर रही थी। इसके ऊपर जो जाली लगी हुई थी इसे दोबारा से यहाँ पर इंस्टॉल कर देंगे।
heater तो बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहा है। अगर आप heater की वायरिंग इसी तरीके से करेंगे तो डेफिनेटली दोस्तों आपका जो heater है वो अच्छे तरीके से वर्क करेगा और कभी भी ख़राब नहीं होगा। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।